आज हम एक चोटी organization के कुछ issues और उनके solution या उनके planning strategy के उपर थोड़ी सी discussion करेंगे कल हम लोगों ने जो एक एक survey conduct किया था एक audit चोटा सा किया था वित बाउट six seven interviews of different employees and and one of the senior management also उसमें हमारे हमने कुछ issues identify के था I will go one by one पहला issue था if I remember correctly is employees retention या employees turnover उसको जो हम नाम देना चाहेंगे better term use के लिए यूज करना चाहेंगे वो हम करेंगे job satisfaction क्योंकि retention तभी आप कर सकते हैं जब वो आप उस आपके employees को job satisfaction की feeling होगी definitely वो इतनी जर्दी चोड़ कर नहीं जाएंगे तो one is job satisfaction ठीक होगे जी second हमने identify किया था issue if you remember correctly मैंने बताया था दो तीन issues हैं second था office environment and you know organizational structure में जो चीज़ें ठीक होने वाली है organization structure में जिसमें reporting है किसी की direct reporting है किसी की वाया वाया reporting है किसी की dotted line reporting है तो organizational structure ठीक होने वाला है ठीक है जी organization structure हो गया third जो हमने identify किया था वो भी actually indirectly reflects to job satisfaction ये employee retention वो था benefits salary plus benefits plus उनकी total package में जो जो चीज़ें आती हैं तो job satisfaction एक इतना बड़ा concept है जिसके अंदर आपकी बहुत सी चीज़ें आ जाती है वो छोड़के क्यों जाता है वो रहना क्यों नहीं चाहता वो उसको यहां पर क्यों नहीं दिल कर रहा और वो क्यों changes सोचता है तो end of life benefits वगरा भी है मेंली हम दो को लेकर चलते हैं जो कि दो तीन चीज़ें जो चोटी चोटी हैं वो इसी के बड़े umbrella के नीचे आ जाती हैं तो उनको हम करेंगे हम solution की तरफ अगर जाते हैं तो solution दो तरह के यहनि के दो concepts यह दो school of thought से आते हैं पहला school of thought है professionally ठीक है जी पहला है professionally दूसरा जो है वो है humanly मैं आप से share करूँगा मेरे point of view या मेरी जो suggestions हैं कुछ चीज़ों को ठीक करने की जो मैंने professionally सीखा है अपने career में for about 24-25 years और जो मैंने humanly सीखा है अपने career में 24-25 years तो professionally यह यह इन जैसे और भी हम list करने जाएं तो हमें 10 issues मिल जाएंगे चोटे मोटे बड़े organization के तो professionally इन सब को address करने का जो books में हमें तरीका पढ़ाया गया है practice भी होती है उसमें सबसे पहली चीज़ जो आपको लेके चलनी है वो है business plan आप कोई काम शुरू कर रहे हैं या आप कोई period शुरू कर रहे हैं या यह खतम होरा है साल आपका December है तो आप January से 2017 को आप देखेंगे you need to sit and write a business plan business plan में आपने अपना mission statement लिखना है अपना अपनी summary लिखनी है आपकी product क्या है और आपकी product है या service है जिस भी चीज़ को आप market कर रहे है उसको आपने देखना है कि उसकी positioning कैसी है इस वत market में है उसका competition कितना है उसका customer, existing customer और जो potential customers हैं उनको satisfy करने के लिए उनको happy करने के लिए आपने क्या क्या चीज़ें तैयार करनी है तो first चीज़ जो आपको plan करनी है वो business plan है ठीक है business plan आपको लिखना है और professional लिखना है और यह business plan उसको कहते है यह आपकी Bible होती है आपको throughout that period that one particular year जिसका आप business plan लिखते हैं आपको उसके उपर चलना पड़ता है जिसमें आप अपने targets भी set करते हैं आपने जो achieve करना है number wise वो भी हब set करते है तो उसको लिखना बड़ा ज़रूरी है तो इसमें जो चीज़ें आजाएंगी उसमें आजाएगा आपका आपके targets financially targets targets आएंगे आपके revenue profit revenue, profit आपके HR आपकी cost cutting cost management ये आपके business plan का part बनते हैं तो जब आप business plan right कर लेते हैं अपने mission statement लिख लेते हैं अपने अपने चीज़ों को लेकिन इसको इसको लिखने के लिए definitely आपको ये 2017 का लिखने के लिए आपको 2016 का business review करना है ठीक है तो ये आपको करना है 2017 का इससे पहले आपको 2016 का review करना है definitely ये ही सारी चीज़ें आपने review करनी है कि क्या target set हुआ था achievement quarter by quarter क्या हुई है profit का target क्या set हुआ था उसकी achievement क्या हुई है HR के कितने लोग थे जो कि आपके आपकी जो running cost है जो आपके expenses है उसको आपने control करना है तो कितने लोग थे according to the revenue उन लोगों की क्या contribution है अगर first करें 1 million का per month का revenue है तो क्या जो 10 लोग है या 20 लोग है उन पे per head count कितना आ रहा है उसको देखते हुए आपने 2017 का हर चीज का अपना target सेट कर लेना है ये बहुत जरूरी है कि इसके बाद आपको ये चीजें को ठीक करने की तरीके आपको खोदी नदर आने शिरू हो जाएंगे ठीक है तो जब आप business plan अपना लिख लेते हैं business plan के अंदर अपने revenue target profit target HR management में कितने लोग हैं कितने लोग मजीद लेने हैं तो उससे आपको अपने पूरे साल के expenses का भी एक forecast मिल जाती है कि rent कितना है तनखाएं कितनी है लोगों के training and development पे आपने कितना खर्चा करना है और training and development पे और marketing पे यह वो चीज़ें हैं जिनको आपको इस साल के revenue से पहले ही पैसा निकाल लेना है यहां के जो revenue हुआ उसकी एक percentage training and development पे जो एक practice है worldwide आपको minimum 2% of the revenue आपको पहले ही set कर लेना है ताकि जो आपका HR management HR development होगी इसमें आपको तकलीव ना हो गया पैसे कहां से लाए इनको training कहां से लाए इनको courses कहां से करवाए वो रख लेना है दूसरा आपने expenses के लिए marketing के लिए आपने इसमें से budget रख लेना है वो budget आप साथ लेकर चलेंगे तो आपको कोई की मुश्किल नहीं होगी जाहर है इस साल से भी आप निकालेंगे वो अगले साल के निकालेंगे तो इन चीज़ों को आपको कर लेना है जब आप ये सब चीज़ें कर लेंगे मैं वापस आता हूँ आपके issues के उपर job satisfaction के issues mainly क्या होते है अकसर लोग ये समझते हैं कि यार market rate इस इस role का या इस इस category का 10,000 है हम तो 11 दे रहे हैं इसको job satisfaction होनी चाहिए I mean generally यही thinking आती है कि यार हम तो कम नहीं दे रहे हैं job satisfaction होनी चाहिए job satisfaction is not only about money ठीक है job satisfaction is about the entire feeling his his उसकी जो current situation है उसने जहां grow करना है company के साथ उसने grow करना है company ने भी grow करना है उसने भी grow करना है तो उसकी job satisfaction को आपको देने के लिए सबसे पहले जो आपको पहले चीजे जो ठीक करनी है step जो हमने identify कि उसमें है उसमें आपको HR के जो basic principles हैं वो आपको apply कर देने basic principles very clear क्या है HR के जब आपने hiring करनी है तो उसके basic principles बहुत मतब शुरू से हमको पढ़ा दी जाते हैं business की study में पहला क्या करना है ऐसा नहीं है कि मैं आया और मैंने का कि हैसन भाई ये मेरा जानने वाला है और बहुत अच्छा है इसको आपने रख लिया हम इन यहां से सारा काम गरबर शुरू हो जाता है आपने काने जाहिए बहुत अच्छे हैं आप जब तक आप जाहिद का रखें और किसी का बंदा रखें जब तक आप उसकी JD नहीं बनाएंगे आपको बंदा रखने की अपने HR को ज्यादत नहीं देनी चाहिए आप बोलें कि पहले JD बना के लिए आओ उससे अपने काम क्या लेना है JD में उसके 1,2,3 उसकी टास्क होगे, उसके साइनमेंट होगे, जो आपने उससे लेने हैं, जो काम लेना है, वो लिया, उसके बाद आपने जॉब अटविटाइज की, किसी भी प्लेटफ़र्म से की, उसके बाद आपने उसके इंटर्व्यूज किए, स्कूरूटनी की, बंदे को लिया, इजूकेशन पे इस पर्टिकलर जॉब के लिए अब आपका काम एचर एधन एचर मेनजर आपका काम चुनूँए था है कि उसकी उसके उसके ग्रोथ पाथ क्या होगा वो आज एक सेल्स एग्जेक्टिव आ रहा है वो सेल्स एप सुपरवाईजर कब बनेगा वो सेल्स उसकी उसका ग्रोथ प्लान उसके केपी आईज तो फिर आपकी मॉनिटरिंग एजी हो जाएगी चूंकि वो केपी आईज को आप फिर रेगुलर्ली उनका अप्रेजल करेंगे आप हर तीन मेने बाद छे मेने बाद साल के बाद बैठेंगे कि आपको ये केपी आईज दी थी आपके ये टार्गेट था आपने 80% एचीव किया आपने 60% एचीव किया आपने 100% किया जब आपको नदर आ रहा है कि वो 100% एचीव कर रहा है इसका मतलब है कि वो उसको आपने वो जौब सैटिसफेक्शन देनी है कि वो हमारा employee retention वाला problem solve हो जाए ऐसा ना हो कि हम उसक को दस दे रहे है कल उसको साथ में किसी ने हमारे competition ने देखा उसको बारा दिये वो तो नहीं रुकेगा तो आपको उसको एक complete सिर्फ salary नी एक complete job satisfaction देने के लिए आपको उसको salary अच्छा माहौल grow करने का माहौल grow करने की opportunity management के साथ direct communication कि वो वाया वाया ना आए HR manager के पास और HR manager से अगर कोई issues हैं तो वो उनसे discuss करें very clear अगर आप उसको growth plan दे देंगे तो वो किसी भी जगा पे वो लड़ खड़ाएगा नहीं लेकिन अगर उसको growth planning नहीं पता होगा एक नए hire होने वाले को तो वो के match हमेने के बाद जब मैं ये KPIs पूरे कर लूँगा तो मैं कहा पहुचूँगा जब उसको ये नहीं पता होगा तो वो फिर जो इदर से उदर से आने वाली चीज़ी हैं यार वहाँ ज्यादा मिल रही हैं वहाँ चलते हैं वहाँ अपलाई करते हैं वो करेगा लेकिन जब आप उसको KPIs और KPIs के साथ इंसेंटिव बहुत जरूरी है इंस मेरे उपिनियन के मताबेक एच और%. जब आप इदों चाहिए मैच होनी चाहिए उसको पता होना चाहिए के कमपनी अगर 100% अचीज़ करना चाहती है और उसमें मेरा 20% का मेरा contribution है तो क्या मैं वह अचीव कर रहा हूँ जब वह अचीव कर रहा है तो उसको आपने incentive scheme पर रखना है यह तुमारी set salary है जो practice है ना internationally, multinational companies की वो 70-30% है फर्स करें आपने किसी को देखा कि यह 10,000 का बंदा है 10,000 में से आपने 7,000 उसके fix salary रखी 3,000 आपने उसके variables कहते हैं उसको रख दिया तो हर quarter में तुम्हें यह मिलेगा यह 30% of salary है यह हर quarter में तुम्हें तीन महिने के मिलाके मिलेगी तो वो देता है job satisfaction obviously उसके बाद फिर और चीजें है, benefits है medical है, insurance है 7,000 वाली जो आपकी salary होती है ना, आपने एक बंदा आपने एक जेडी लिखी ना, जब आपने जेडी लिख दी तो फिर एचर ने जेडी के साथ बैटके, अपने management के साथ बैटके, तै कर लिया कि यह जेडी मैंने लिखी थी, for example यह जेडी मैंने लिखी थी, php developer की, ठीक है यह था php developer, जेडी लिखी और costing देखी, market में देखी, price देखी, जेडी developer की cost आती है first करें, लाख रुपया, ठीक है अब इस लाख रुपय का, आपने उसको लाख रुपय की salary नहीं देनी आपने उसको देना है, 70-30 आपने 70-1000 उसकी salary fix कर देनी है 30 आपने उसकी KPIs के साथ connect कर देना है आपने उसको कहा कि तुम, तुमारी KPIs यह हैं कि तुमने महीने में तीन projects करने जो भी है, तीन करने, तीस करने और quarter में तुमने यह achieve करने और वो जो projects करने है उसमें customer satisfaction बड़ी जरूरी है उसमें revenue का जो target सेट किया है वो उसके साथ connected बड़ा जरूरी है profit का जो target सेट किया है वो उसके साथ connected बड़ा जरूरी है जब आपने उसको आपने उसको 3 महिने 70-70-70 दिये ठीक है और 3 महिने के quarter के बाद आपने उसको उसके साथ बैठे उसके आपने KPIs चेक की उसने अचीव किया सारा आपने 3 महिने का 30-30-90 आपने उसको incentive दिया this is going to motivate him like anything ठीक है अच्छा इस में जो यह जो यह जो मैं इंसेंटिफ बता रहा हूँ इसमें यह जातर हमारे यह समझाता है पहले तो लोग इसको मानते नहीं है नहीं नहीं हम अची सेलरी दे रहे हैं किस चीज का इंसेंटिफ दे फिर अगर मान भी जाते हैं तो सिर्फ सेल्स वालों को देते हैं कि यार सेल्स साल पहले मैंने उनको ये सजेस्ट किया तो दो कंप्रीज थे मेरे डिस्ट्रिबीटर थे एक ने कहा के वही बाद किया ने कर नहीं हम अच्छी सेलली देते हैं हम तो मार्केट से अच्छी देते हैं क्यों देंगे दूसरे ने इस चीज़ को अंडिस्टैंड किया और उसने इस कीम जो मैंने इसनको शेयर की थी जो सरजेस्ट की थी उसने इंपलिमेंट कर दी टॉप से लेके बॉटम तक बॉटम का मतलब उसने जो गाड़ था जो चौकिदार था जो ड्राइवर था उसको भी उसने कर दिया उसका उसकाurs Il क्यों गूला मैं चंद महीने बाद उस जब हमारा कंटेनर आता था शाम को पोर्ट से फारे होके 6 बजे 7 बजे तो हम कुछ नहीं कर सकते थे हमें एक दिन का कंटेनर का और रेंट देना पड़ते था क्योंकि हमें लेबर सुबा मिलती थी उसको उतारने के लिए कहता है अब मुझे कहीं नहीं जाना पड़ता मेरे अपने जो ये लोर स्टाफ हैं ये वेट कर रहे होते हैं कि कभ कंटेनर आएगा कभ हम इनको उतारेंगे और ये स्टाउक में आएगी और स्टाउक में गई हैं आज 500 गई हैं इसमें मेरा मेरा भी यह बन गया बेशक आपने आपने पर लैपटाप सेल्स वाले के सौ रुपए रखें आपने पर लैपटाप अपने गाड के पांच रुपए रखें दस रुपए रखें वो जब देहेगा हजार लैपटाप होगी वो दस से उसको multiply करेगा अपनी excel sheet में वो कहता है मुझे जल्दी जाना ही नहीं है मुझे शाम को बैठ रहा है क्योंकि हम unload करेंगे सुबहस की investing शुरू होगी पहले नीचे वाले staff को फिकर नहीं थी investing की क्योंकि उनके salary उनको मला हमाद salary पकी मिलनी है हमें तो अपनी salary मिलनी है मगर आप उनको पतला गया उनका 30% वो incentive पे है तो उन्होंने हुद help करनी है मज़ोरी बुलाओ हम भी बिलते हैं तक जल्दी उतरे जल्दी investing शुरू हो और जल्दी हमारा भी meter चलना शुरू हो तो incentivize very important it's not that you know managers and top managers are getting the bonus and incentive and lower staff is not getting this is not a practice worldwide sales वाली companies we are sales company you have a product to sell service product whatever all everybody should be a salesperson either he is directly selling or he is helping you to sell what a guard is doing what a chawkidar is doing what a driver is doing he is helping you to sell because he is helping you to be more productive so this is my point it reflects here directly job satisfaction hope it clears your question आपने जेडी सेट कर दी आपने उसकी KPIs बना दी आपने जब उसको involve कर लिया आपने उसको part of business बना लिया अपना आपने उसको actually आपने उसको business partner बना लिया ना without any investment वो business partner बन गया वो आपके revenue और profit target में जान मारेगा क्योंकि उसको result नदर आ रहा है end of the day आपने उसको अपने जेडी से कुछ नहीं देना आपने उसको total revenue से या profitability से देना है जो भी आपने उसके लिए scheme सेट करनी जो भी calculation करनी है वो करके आपने communicate कर देना है आओ बेटा आओ चाचा ये है जितना करोगे उतना मिलेगा ठीक है न? वेरी गुड उसको थोड़ा सा बेतर कर ले बेतर कर ले और आप उसका result देखेंगे वो आपको result नदर आना शूरू हो जाएगा और ये problem बहुत हद तक solve हो जाएगा because he will get employee engagement employee involvement यहाँ पर create हो जाती है otherwise engagement and involvement engagement and involvement create नहीं होती वो एक certain level तक रहती है जो के शामिल है जो उपर का staff है जो के शामिल है जनकी बस visibility है वहाँ तक तो होती है निचे का staff के तायर शे बज़ गया है ऐसी की तैसी बंद करो मैं जा रहू मुझे कह लेना देना मुझे तो अपनी salary मिल जा नहीं salary उसको मिलनी है बड़ उसको आपने यह जो आपने variable रख दिया यह उसको पता है कि मुझे नहीं मिलना जब तक मैंने contribute नहीं करना तो contribution based incentive scheme implement करे ठीक है ना कि जिसमें उसका contribution शामिल हो जहां पर आपको फिर अपने दूसरी चीज़ों को देखना है आपने अपनी product का SWOT analysis करना है आपनी अपनी company का SWOT analysis करना है और फिर आपने goal set करने है before I move to that यह मैंने आपको मोटी मोटी चीज़ें बता दिया है we can sit always and do in-depth you know strategy planning on that जो आपने यह set करना है एक तो organization का अपना हो जाएगा बड़ा goal फिर हर department के हो जाएगे separate goal हर department को आपने एक separate entity consider करनी है हर department का आपने एक business unit manager business head यह जो department head जो manager है उसको आपने manager नहीं consider करना उसको आपने business man consider करना है उसको आपने कहना है कि तुमारे department के यह target है यह achieve करने आप किसी तरह भी करें आपको support कर जाएए पहले साल के शुरूर में बैठ जाएए आपको बंदे और चाहिए आपको गाड़ी और चाहिए आपको computers और चाहिए बता दें चाहिए आपकी एक cost में आप पहले साल के उसमें डाल देंगे planning में यह चाहिए मुझे आपसे क्या चाहिए very clear goals clear नहीं बलके smart goals smart goals के एक terminology है उसको use करें वो है goal set करते वक्त अपने भी अपने employees के भी अपने company के भी यह terminology आप use करें यह है specific Essay-specific goal specific होने चाहिए development team के very specific goal होने चाहिए development team software development team के goals मुझे नहीं idea आपको आप इस field में काम करते हैं उनसे कितनी आपने development करानी है कितने अपने apps बनवाने है कितने आपने software बनवाने है कितनी website बनवानी है वो specific numbers होने चाहिए KPIs में KPIs is a key performance indicator कि उसमें specific होने चाहिए vague नहीं होना चाहिए उसमें कोई confusion नहीं होने चाहिए कल को वो बोले का आपने तो यह बोला नहीं मुझे यह कहां लिखके दिया कि इतने करना था मैंने वो very specific होने चाहिए दूसरा M से है measurable ठीक है measurable यानि कि आपने sales वाले को अगर आपने number दिये है तो आपने यह निगाना मुझे तुमसे बहुत sales चाहिए जितनी sales करोगे उतना पैसे दोगा नहीं उसको अपने एक set measurable target देना है कि मुझे तुमसे 50,000 की sales हर quarter में चाहिए मुझे तुमसे पांच नए customer हर quarter में चाहिए मुझे तुमसे अपनी team जो है तुमारी यह तुमें मुझे satisfied team चाहिए तुमारे लोगों में इस साल में अगर दस की team है एक बंदा आया गया चेंज हो है तो ठीक है अगर तीन से ज़दा हो गए तो यह भी तुमारा target है तो कोई भी target आप में देने है उस smart देने specific, measurable उसके बाद है आपका यह से achievable achievable again unrealistic target गार आप किसको unrealistic देदेंगे यार मुझे तुमसे न 10 लाग की sales चाहिए quarter तो उसको तो भगाने वाली बात होगी compare करके market देखके product देखके customer देखके history देखके पिछली आपने उसको specific, measurable and achievable goal देने target देने ठीक है देना आता है relevant if I am not mistaken smart, measurable, achievable relevant उसी के domain के relevant उसी की field के relevant वो जो numbers है वो चीज़ें जाहर है आप एक PHP developer को यह नहीं कह सकते के तुम्हें इतने customer लाने है customer satisfaction part of his product, part of his service, part of his productivity है but directly customer लाना इसका काम नहीं है customer sales वाय लाएंगे उसके बाद इसको देंगे कि इसको तुम्हें यह काम करना है तो वो उसकी domain से, उसकी field से, उसकी KPIs relevant होने चाहिए finally T for time bond आपने उसको time bond देना है यह bound करना है कि यह नहीं देना है कि यह सारे goals देके उसको कहना है यह तुम achieve करो अच्छा 6 मैं नहीं हुए चलो साल में कर लो नहीं you have to be very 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 strict I would say specific and very very visible monitor his performance time to time month में क्या किया, quarter में क्या किया, साल में क्या किया और उसी तरह उसके आपने वो लिख के उसको targets उसकी KPIs में शामिल कर देना है कि यह तुमने यहां तक achieve करना है, यहां तक achieve करना है यह उसको दे देना है इनके देने के बाद जब उसके आपने JD लिख ली, interview हो गया, recruitment हो गई, goal set हो गई, KPI set हो गई आपने उसको development plan दे देना है तुमने एक साल में यह target achieve कर लिया, तो हम तुमें इतना ऊपर ले जाएंगे, तुम्हें यह training करवाएंगे जो के एक लाग रुपए की training है बादार में तुम्हें certification करवाएंगे, PHP में, software में कोई नई certification है Microsoft की है, Oracle की है, किसी की है, हम यह करवाएंगे तो जब आप उसको हायर करने के बाद, properly हायर करने के बाद, सारे जो HR के principle है, वो apply करने के बाद, KPI सेट करने के बाद, target सेट करने के बाद, उसका आप दे देंगे, उसको development plan जिस plan के लिए आपने 2016 से already 2% separate रख लिया था training के लिए, तो आपको ये problem, काफिया तक साल हो जाएगा, मैं नहीं कहा था कि 100% साल हो जाएगा, market ऐसी है, जिस market में मैं operate करता हूँ, वहाँ पे बंदा जॉब छोड़ नी सकता है इतनी असानी से, वीजे का problem, ये problem, वो problem, तीन लेकिन जब आप ये चीजें properly आप implement कर देंगे, पहले plan करेंगे, design करेंगे, strategy बनाएंगे, implement कर देंगे, आपका ये बहुत हद तक solve हो जाएगा, organization structure भी आपके इसी business plan में आएगा, business plan है, कितने department है, उपर MD है, जो एक tree बनता है, वो क्या बनता है MD के नीचे, कोई GM हो सकता है, यहाँ पर, उसके नीचे, या CEO हो सकता है, उसके नीचे क्या है, आपका एक sales है, आपका HR है, आप, हाँ, lock, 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 NOC, what is NOC, network operations, हाँ, आपका IT है, ठीक है, एक आपका IT है, एक आपका HR है, एक आपका operations है, HR में आपका admin भी आ गया, आप लेना चाहें, तो logistic आ सकता है, उसके नीचे फिर, तीन, तीन, चार, चार बंदे हैं, ठीक है, टीम है, हर एक की, उनके role clearly defined है, उनके domains clearly defined है, ताके फिर इनके नीचे भी फिर, यहाँ पर फर्द करेंगे, organization grow होती है, हर department का एक GM होता है, उस GM के नीचे एक manager होता है, उसके नीचे तीन, चार बंदे होते हैं, इस organization structure फिर एक अलग पूरा subject है, जिसके उपर हम दिल लगा सकते हैं, organization structure आपको very clearly communicate करना है, मतलब जो बंदे आ रहे हैं, उनको पता होगा कि मैंने किस काम के लिए, किस के पास जाना है, मेरी reporting किसको है, मेरी direct reporting किसको है, मेरी dotted line reporting किसको है, मुझे किस के पास salary increment के लिए जाना है, मुझे किस के पास personal problem के लिए जाना है, मुझे किस के पास customer problem के लिए जाना है, मुझे software IT के problem के लिए किस के पास जाना है, उसको एक clear हो, ताकि हर बंदा हर काम ना कर रहा हो, ठीक है जी? तो job satisfaction के लिए मैंने आपको कुछ चीजें यहां बता दी clearly organization structure के लिए मैंने आपको बता दिया कि organization structure के लिए आपको different tools मिल जाएंगे वो आप किसी भी tool को use करके organization structure एक अपना बना सकते हैं, implement कर सकते हैं और clearly communicate कर सकते हैं वो communicate करने में यह होता है कि for example यह HR department है, इसमें एक HR GM है, एक HR manager है, एक HR assistant है, एक administrative assistant है तो यहां आपने एक बंदा लिया उसकी JD बनाई, उसकी salary बनाई, उसकी incentive बनाया अब आप जब उसको अपना development plan देंगे तो आप उसको बताएंगे कि you can always perform and step to next level from here you can plan in step to next level तो उसको एक, जब आप यह monthly meeting के अंदर HR अपने organization structure को share करेंगे और first करेंगे कोई भी यहां से जाता है manager, तो उसको नीचे वाले को नदर आ रहा है कि मेरे लिए opportunity बनती है आगे grow करने की तो जब उसको visibility होती है अपनी grow करने की तो यह बहुत हद तक उसको जो बाहर से आ रहे होते है ना, यहां से यहां से उन पर कान नी धरता उसको अपनी salary plus benefits plus incentive मिल रहा होता है वो उसकी engagement इस हद तक होती है कि आप हर month अपने number share करते है अपने बुला के team को बिठा के हर month end of the month बुठाया team को हर department की progress दिखा दी जाहिर है आप IT company है कोई ना, कोई system आपका ERP या कोई CRM चल रहा होगा उससे number लिए, number खोले, number share कर लिए यहां हम आज है हमने तीन मेन में यहां पहुंच रहा है तो वो engaged होता है this is it for today's session main bullet points which I wanted to highlight and convey with our yesterday's exercise and the issues and the problem is one thing main important thing for management to go with the business plan and go religiously with the business plan जो plan बनाया है monthly, quarterly, साल का उसको हर उसको अपने बड़ा-बड़ा करके screen पे लगा दें कि उसको follow करना है उसमें आपका revenue, profit, HR, expenses costing, marketing development, training development actually revenue, profit, HR, marketing T&D training and development इनका highlight करना बहुत जरूरी है आपके business plan में business plan का फाइदा यह होता है कि आप as a management आपको visibility होती है कल को आपने किसी को लेना है as an investor more inject करना है आपने capital आप फॉरण business plan को लेंगे दिखाएंगे यह हमने पिछले चार साल किया यह हमारा इस साल का plan है हमारे दो साल के आगे के plan यह है और यह हमारी profitability है यह हमारी balance sheet है लाइए इतने million आपने अगर इसमें invest करना है तो तो these are the things I wanted to share with you humanly मैंने इसलिए वो छोड़ दिया था खाली कि humanly बताने के लिए यह और और इसके अंदर अगर हम in depth जाएं तो ऐसे मतलब है 10 word भरे जा सकते है deep जाएंगे हर चीज़ के HR के profitability कैसे manage करनी है product positioning कैसे करनी है revenue की management क्या है figures कैसे है आपका by the way यहाँ पे आपका जो एक हम भूल के department वड़ा important है accounts ठीक है यह सब कैसे करना है तो यह भरते बर जाएंगे लेकिन अगर आप आ रहे हैं humanly कि मैंने अपने 2024 year से इस सारे का humanly क्या result निकाला है तो वो एक sentence है वो कहता है after all after all of the education and experience and you know practical and theory and everything after all we all are humans that's it एक कूजे में दरिया बंद है मैंने आपको यह निकाल 99% professionalism होने चाहिए इस में percentage कही नहीं है यह है philosophy यह philosophy as a business owner होनी चाहिए आपको you should be having this somewhere in your heart and mind why because यह जिन में नहीं होती जो सेट मैंने देखे हैं Allah माफ कर दे मुझे वो यह 70-30 तो छोड़ो वो इस 70 से में भी 70 में मैं इसी 30 में चोड़ लेते हैं उसका salary cut कर दी यह कर दी वो कर दी benefit नहीं दिया वो नहीं दिया यह नहीं दिया उसमें से भी वो उसको profit समझ लेते हैं Allah माफ करे मैंने ऐसे बंदे देखे हैं कि वो उसमें से जो उन्होंने cutting की उन्होंने का इस महीं ने हमने 15 लाक बचा लिया वाई because this was not there और यह क्यों है because everybody in this world wants to grow a business owner wants to see his company growing a CEO wants to see his company growing a sales manager wants to see his department growing himself growing आज उसके दो बच्चे हैं कल चार उने आज स्कूल जा रहे हैं कल उन्होंने college जाना है पर university जाना है so अगर यह नहीं है तो आप आप इसके उपर कुछ भी कर लेंगे एक सवाल में आएए आएए सवाल कर दिये अगर मैं जो मैं समझा आपकी इन दोनों चीज़ों को लिए दोनों आप इसके पार्वें में बताएगा जाना है लिए नहीं नहीं मैं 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 उस यह यह नहीं है पहले तो चीज़ यह है कि अगर आपने किसी को टार्गेट दिये हैं एक टार्गेट दिया है हंडड़ सेल्स करने का या हंड़ड प्रोड़क्ट बेशने का और वो उसको अचीव नहीं करता है तो कौन रिस्पॉंसिबल है जो बंदा है सेल्स वाला हो रिस्पॉंसिबल है इग्जाक्टली मैं आपको बताओ कौन रिस्पॉंसिबल है मेरी बेटी एक स्कूल में बढ़ती थी और कुछ इसको स्कूल में क्लास में प्रॉबलम होगे हम गए पैरेंट्स बच्ची अभी तीस्टी चौथी क्लास में थी हमने का ये उसने का ये प्रॉबलम सकी साथ हमने का निए ये प्रॉबलम सॉव कर सकते हैं क्यूं निए आप करती क्यूं इसको अथर्ग ताइम देती तो शी चेहरेंस लेदी किवेरी थार्टी-इफ़ सुडर्धे साओन benef होगे आप over the class students हो गए हैं, आपके 20 होने चेहीं से 35 हो गए हैं, your management should be solving this, it's not my problem, I will not solve. I am paying, I want my kid to get proper attention. So, अगर यहाँ पे कोई नहीं perform कर रहा है, तो यह जो JD बनी थी, जो hiring हुई थी, hiring सिर्फ HR manager नहीं करता. HR manager hire करता है department manager की consultancy से. Hire करता है, hire करने के बाद उसकी जो KPIs बनती हैं, जो targets बनते हैं, यह smart targets, यह भी department manager की consultancy से होते हैं. उसका जो total target होता है, उसमेंसे वो divide करके नीचे देता है. तो वो इसके और HR manager के consultancy से होते हैं. तो अगर वो smart target नहीं थे, देखेंगे न, उसने achieve क्यों नहीं किया, या तो specific नहीं थे, या measurable नहीं थे, या achievable नहीं थे, या time bond नहीं थे, relevant नहीं थे, या, या उसकी training and development में कमी रह गई. बंदा तो आपने ठीक लिया ना, JD, JD finalize करके, interview लेके, तो, तीन interview करें, बंदा आपने ठीक लिया, अब वो बंदे ने perform क्यों नहीं किया, not necessary कि बंदे का problem है, उसका भी हो सकता है, but on the whole, ये company की responsibility है, कि smart goal दे, और smart goals को monitor करे, उसकी progress को monitor करे, एक महीना नहीं कर रहा, क्यों नहीं कर रहा, आओ बैठो, क्या problem है, तुम्हें support चाहिए, तुम्हें training चाहिए, तुम्हें हाथ ठीक नहीं है software पे, let's do a, very quickly उसको operate T&D में ले जाना है, निकाल के, ये तुम training ले लो, you are not going to achieve your targets, so, as a head of operations, as a head of the company, you must help your people to achieve targets, because if they will achieve target, आपका बड़ा टार्गमिदी अचीव होगा न, आप भी उपर उठेंगे, आपकी भी ओनर बोलेंगे, क्या बात है, ये बिंदा अच्छा है, इसकी team perform कर रही है, अचीव कर रही है, तो you need to not only identify the problem, but you need to also think of a solution for that person, क्या है, जैसा आप निगार कि अगर इसको एचीव नहीं कर पाता है, तो बहुत सारे रिजन भूदे हैं, बहुत सारे रिजन भूदे हैं, तो उन रिजन्स की बेशिस के उपर, और अगर हमारे लागी में बीच में नौल हो जाए, तो उसको आप पाता हैं, अगर रिजने ठाटीव नहीं कर दूदेव नहीं कर दूदेव अगर थे थे तर्टीपर्शंट नहीं मिलेगा, but you on the top need to make sure that the targets were smart it was an achievable targets based on his JD, his competency, his experience, his education, his know-how and आगे जो आपने अपनी as a company की जो policy की हुई आपके customers है, आपके पास opportunity है वहाँ पे आपको मिल रहा है invoice करने के लिए कुछ बंदा या नहीं मिल रहा उसके कुछ भी reason हो सकते है न अचीवना करने के इसके लावा जो आपके control में नहीं है, उसके control में नहीं है वो regional issues and geographical issues you know, कोई आपका बंदा लहोर मार्केट का या अस्तामबाद मार्केट का है you know, बार्शे हो रही है, सेलाव आ रहे हैं, कोई और कुदरती आफ़त आ गई कोई मुल्क के हलाद economy खराब हो गई, कोई taxation के problem है वो तो, वो चीज़े हैं जिनका सब पे असर पढ़ना है लेकर अगर individual is not performing, the rest of the company's performing, the rest of the department's performing then there's a problem with that person's initial hiring plan, development plan, growth plan, understanding और यहाँ पे देखें, कितना time देना चाहिए, यह depend करता है, यह आपको management ने बैठके देखना है कि उसके पस गुझाईश कितनी है internationally, multinational companies दो quarter नहीं देते पहले quarter में वो warning दे देते दूसरे quarter में thank you करेते हैं, तो 6 मेने समझ लिए because आप invest कर रहे हैं न, आप उस पे, आपकी वो investment है तो आप क्यों ऐसी जगह पे invest करेंगे जो के आपको आगे से उसका result नहीं नजर आ रहा getting my point that's about it so, so, आप answer ये है के maximum 6 months see, humanly involvement आपका कहने का मतलब मैं समझ रहा हूँ, ये भी एक subject है इसको कहते है, involvement of emotions emotionally हम एक emotional charged काउम है और हम emotionally involved होते है अब ये top management को इसके उपर leadership courses करने leadership courses आपको सिखाती है कि आपने balance कैसे रखना है आपने रोज आके उससे गले मिलना है रोज उसके साथ lunch करना है रोज उसको आपने, बिल्कुल एक को अपने करीब कर लेना है दूसरे को दूर कर लेना है, वो करना नहीं आपने balance रखना है सबके अंदर human factor को भी आपने balance रखना है professional factor को भी आपने balance रखना है तो इसमें आपका balance रखने के लिए there is, I mean people learn this in 20-25 years and obviously, honestly मैं जब मेरा भी beginning of career था मुझे भी कुछ नहीं पता था मैं भी शाहिद इसी तरह react करता था फोरण या handle नहीं कर पाता था तो it comes with the time and it comes with the learning आपकी अपनी learning कितने हुए आपने अपने कितने जगा पे धक्के काए है for example, एक एक company है वहाँ पे काम हो रहा है वहाँ पे मेरे एक session था वहाँ पे ये issue पता लगे तो management पता लगा कि family management है सारी father है, son है बेटी भी काम कर रही है wife भी काम कर रही है अब father तो he came through all the learning धक्के खा गया है मगर वो बेटी ने कहीं job नहीं wife ने कहीं job नहीं कि उनकी वो पहला as a head of the department उनका पहला experience है उनका ये factory नहीं create हो रहा उनको पता ही नहीं है कि किसी को धक्के खाने पड़ते है job के तो फिर क्या होता है job किसी की खतम होती है तो उसको क्या feeling होती है job खतम होने का डर होता है तो क्या feeling होती है उनको development HR development and training तो ये आपका जो question है बहुत जबरदस्त है लेकिन इसका answer जो है वो एक session में नहीं है human factor और professional factor को balance रखना एक top leader का काम है वो leadership quality है उस पे दो तीन घंटे भी हम बात कर सकते है ठीक है चल भी end the session thank you very much for listening thank you very much you all